देखा जाए तो घर में इतनी सारे काम होते हैं कि 24 घंटे का समय भी हमें कम लगता है बट अगर हम अपने देखने का नजरिया ही बदल केने उनी कामों को अगर हम कुछ हैक्स और आसान तरीके को अपनाके करें तो हमारे लिए वो काम आसान तो होई जाएंगे साथी वो काम हमें बोज न लगके हमें मज़दार लगेगा आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ बहुत सारे से हैक्स शेयर करने वाली हूँ कि जो आपके लिए बहुती ज़ादा यूसफुल रहेगा तो जब हम इस तरह के पानी का बोटल बहार लेके जाते हैं चाहिए वो कोई भी सीजन हो तो उसे पकड़ के रखना काफी ज़ादा एक हाट टास्क हो जाता है और यह ची इरेटेटिंग भी होती है कि हाथ में बोटल को कैरी करना इसके लिए आज मैं बताने वाली हूँ कि आप जिरो कॉस्ट में किस तरह के से बोटल ऑगनाइजर बना सकते हैं इस तरह के शॉपिंग बैग हम सभी के घर पे होता है हम क्या करते है कि उसे फेक देते हैं या किसी समान को रखके उसे आज़टी यूज़ करने रखते हैं बट इसी शॉपिंग बैग से आप यहाँ पर बॉटल ऑगनाइजर बना सकते हैं जितनी आपकी बॉटल की चड़ाईए थोड़ा सा ज्यादा स्पेस रखे यानि 2 इंच ज्यादा स्पेस रखे आप उसे इस तरीके से कट कर ले दोडो तरह यहाँ पर ले एक सुई धागा, सुई धागा का यूज़ मैंने इसलिए किया है ताकि यह स्ट्रॉंग रहे क्योंकि एक लीटर का बॉटल कम से कम रहता है उसके लिए हमें अपने और्गनाइजर को स्ट्रॉंग रखने की भी जरुद है तो यहाँ पर मेरे पास जो सौपिंग बैग था बस मैंने उसे यूज़ कर लिया आपके पास कुछ अच्छा सौपिंग बैग हो, कुछ और अच्छी क्वालिटी का हो तो वो भी आप यहाँ पर यूज़ कर सकते है तो अच्छी तरीके से हम दोनों तरफ से इस तरीके से टाइ कर लें अगर में बहुत सारे ऐसे आइटम होते है तो एज़टी रहते हैं जो हम सोसते कि बिल्कुल बेकार की चीज़ है अगर आप सीप अपनी देखनी का नजरिया बदल दे तो वही चीज़ आपके लिए यूसफुल हो जाएगा तो इसे हम अटर्ण करेंगे तो यह लीज़े हमारा जिरो कॉस्ट में बाटर और अरगनाइजर बनके तयार है इसे यूस कैसे करना ही कंप्लीटली आपके उपर है आप इसे और ज़्यादा खुबसरत बना सकते हैं इसमें स्टिगर लगा के इसमें इस तरह की पेंटिंग कर्च और स्टिगर लगा के तो यहां तो मैं बस आपको डेमो दे रही हूँ कि आप इसे किस तरीके से यूस कर सकते हैं वैल ऐसे भी यूस किया जाए तो क्या दिखते हैं अगर मैं ऐसे as it is यूस करूँ और बाहर ले जाओं तो लोगों को लगे के मैंने किता ज़दा इसमें क्रेटिविटी किया है तो इसमें बस बॉटल को भर दे और आपका बॉटल और और बन के त्यार है हम सभी अपने घर को साफ सुत्रा और सुगंदी देखना चाहते हैं एक अच्छी फ्रेग्नेंस घर से आए वैल अच्छी फ्रेग्नेंस इसलिए भी जरूर है क्योंकि ये आपके घर में एक पॉजिटिव एनरजी लाता है तो इसके लिए आपको बहार से किसी भी तरह की समान को खहिएने की जरूरत नहीं अपने पैसों को बरबाद करने की जरूरत है आप साम के समय मच्छे को बगाने के लिए इस तरह कोईल का यूज़ तो करते ही होंगे बस उसके उपर यहाँ पर आप कपूर को रख दे कपूर आप कोई भी ले सकते हैं, पूज़ा का कपूर ले सकते हैं, भीम से नहीं कपूर ले सकते हैं यहाँ पर मैंने भीम से नहीं कपूर का यूज़ किया है और इसे कोईल के ऊपर इस तरी के से रखके आपस कोईल को अन कर दे तो घर पे अच्छी फ्रेग्नेंस और एक पॉजिटिव एनरजी आपके साम के समय अपने घर पे ज़रूर ही फील की वेल हम सभी माओं की एक कुशिन हमेसा रहती है कि साम के समय अपने बच्चों को या अपने आप के लिए हल्दी स्नैक्स क्या खाएं दिन भर तो हमारी कच्छा डाइट तो बना लेते हैं लेकिन साम के स्नैक्स के समय सारे डाइट फेल हो जाता है इसलिए आज मैं आपके शार बहुती ईजी और बहुती हल्दी एक रेश्पी शेयर करने वाली हो जो साम के स्नैक्स में आप किसी वे टाइम मंचिंग के लिए इससे यूज कर सकते है एक बड़े से पैन में यहाँ पर मैंने घी कर यूज किया है दो चमज घी डाला है और इसमें डाला है मखाना और इसे तब तक हम रोस्ट करेंगे जब तक यह क्रंची न हो जाए तो इस तरह के मखानी के रसपी मैंने आपक्षाग बहुत बारी सेर किया है नमकीन वाली सेर किया लेकिन आज मैं सेर कर रही है एक मीठी रसपी इसके लिए मैं सुगर का यूज बिलकुल ने करने वाली है एक दूसरे पैन पे यहाँ पर मैंने वापस एक चमच गेजिन डालेंगे बादा और इसे भी हम क्रंची होने तक यहाँ पर भूलेंगे वेल आज़ी समय घुटनों का दर हड़ी में कमजोरी यह बहुती कॉमन प्रॉब्लम है अगर आप चाते हैं कि 40 फ्लस आते आते हैं आपको यह सारे प्रॉब्लम बिल्कुल ना है तो मखाने का यूज आप अपने डेली लाइफ में जरूर करें तो मखाना यहाँ पर क्रंची हो चुका है अब इसमें मैं डाल रही हूं बादा अच्छी तरह इसके भून लिया है अब यहाँ पर डालेंगे गुड़ यानि यह पौडर गुड़ करें मैं यूज किया और बिना चीनी भी आप इसे बहुत ही जादा टेस्टी बना सकते हैं तील डाला है मैंने यह ऑप्शनल है अगर आपके घर पे हैं तो आप इसे यूज करें अदर्वाइस इससे बिना भी यह बहुत ही जादा टेस्टी लगता है या किसी भी टाइम अपने मंची में इसे यूज कर सकते हैं ती टाइम स्नैक्स के लिए यह परफेक्ट स्नैक्स है और इसे आप इंस्टेंट भी बना सकते हैं या इसे बना के आप स्टोर करके भी रख सकते हैं ग्रीन टी का यूज हम जानते हैं कि हमारे हेल्थ के लिए कितना ज़्यादा अच्छा है, वेट लॉस में भी हेल्प करता है, बट इसी ग्रीन टी से आप अपनी घर के बहुत सारे कामों को आसान कर सकते हैं हमारे फ्रीज में एक प्रावन प्रावलम ये होती है कि अगर हम फ्रीज में लैसून अद्रक का पेस्ट रगते या भी ओनियन रगते तो एक दूसरे में सारी चीज़े की स्मेल आने लगती है, इस चीज़े अगर आप छुटकारा चाहते हैं तो ग्रीन टी के बैग में इस को साहिते हैं कि आप अपने फ्रीज में रखें, फ्रीज में रखने से क्या होगा कि कोई भी श्मेल एक दूसरे से मिलेगा नहीं और आपके हर चीज हमेसा ही फ्रेस रहेंगे हमारी किचिन का इस तरीके का हालत अक्सर ही हो जाता है जब हम जल्द बाजी में रहते हैं जब ही जल्द बाजी में रहे तब तक तो ठीक है तब हमें टाइम ने मिला लेकिन जैसे ही आपको टाइम मिले जैसे ही आपके किचन के काम बिलकुल ही खत्म हो जाए सबसे पहले अपने किचिन में यूज आए सारी समानों को सही करें यह एक ऐसी आदत है जो लंबे समय तक आपको और्गनाईज रखने में आपके किचिन को साब सुतरा रखने में काफी जादा हेल्प करता है तो आज मैं जब अपने अलमारी में अपने गहनों को अपने सिल्वर को जिलुरी को देख रही थी बिसिकली पूजा में जाना था तो जिसके लिए मुझे पाइल की ज़रुत थी क्योंकि हमारे पाइल को पैनना काफी ज़्यादा सुब बाना जाता है तो देखा पायल का कलर काफी जादा डल हो चुकाता है वैसे यह common बात है जगर हम silver को खुले में छोड़ दे या ऐसे छोड़ दे तो वो काला पड़ जाता है बट आप इसे घर पे ही वापस से साफ कर सकते है चमकता दमकता बना सकते है एक बड़ा सा आप यहां को भी पतीला ले ले उसमें आप इस तरीके का ऐलमूनियम फोईल डाले ऐलमूनियम फोईल इस तरीके से आप तोड़ के डाल सकते है या इसके बॉल्स पना के भी आप इसमें डाल सकते है देन इसमें डाले आप नमक जस नमक का यूज करे चाहे तो सेनर नमक का यूज करे चाहे तो नमक का, नमक डाल के आप एकद में जितने सारे silver jewelry है, silver ornaments है oxidized jewelry को भी आप इस hack से clean कर सकते हैं, तो बस वो इसमें डाल दे और इसे आप इसमें तब तक रहने दे जब तक इसमें एक अच्छा खासा boil ना जाए boil आ जाने से क्या होगा, जितने सारी गंदगी है, या यह सारी चीज़े हम पैरों में पहनते हैं, तो वो गंदे हो जाते हैं, तो वो सारी चीज़े यहाँ पर बिल्कुल ही clean हो जाएगी, आपको अलग से किसी बीतर की महनत या घिसना नहीं पड़ेगा, बस इसे आप इसे निकाले और पहन सकते हैं, आपको मैं one by one करके दिखाती हूँ, यह किस तरीके इखा था और यह आप किस तरीके का हो गया है, बिल्कुल साफ, सुत्रा, चमकता हुआ, सिर्वल जोल्री आप घर पे आप घर पे यूहीं कर सकते हैं, आपको बाहर किसी सोनार के पास जाने की जूरत नहीं है, बस आप इस तरीके के हैप को फॉलो करें, और अपने लाइफ को यूहीं आसान बनाएं मैं अपने कीचेन में इस तरीके का औरगनाइजर को यूज करती हूँ, इसकी कई यूजेज है जो मैंने आप लोग को बहुत सारे तरीके बताए हैं, आज जो तरीका बता रहे हैं, वो काफी ज़्यादा यूनिक है, हमारे कीचेन में कीचेन टावल्स होते हैं, एक नहीं क काई होते हैं, हाथ पोशने के लिए, काउंटर टॉप पोशने के लिए, अपने बर्तनों वगरा को साफ करने के लिए, तो इसे भी सही तरीके से रखना काफी ज़्यादा जरूर है, सबसे पहले तो आप इसे अच्छी तरीके से फोल्ड करें, इस तरीके से रोल करके जब का फ्रेश टावल आपको हमेशा ही रेड़ी तक अभी तक अपने पूजा के ब्रास के कासे के पीतल के बर्तनों को साफ करने के लिए यूज किया होगा बट आप इसे अपने कीचिन में भी बहुत तरीकों से यूज कर सकते हैं जैसे आप यहां पर देख सकते हैं कि यह मेरे स जो काफी जादा गंदा हो गया है इसे अगर मैं नॉर्मल तरीके साफ करो तो काफी जादा घिसना पड़ेगा प्लस महनत अलग तो इसके लिए ना तो हम अपना महनत लगाएंगे ना तो अपनी टाइन को वेस्ट करेंगे सिंपल से पितामबरी का यूज करेंगे इसे पह अगर मैं खाली हाथ उसकरो तो मुझे हाथों में इचिंग की प्रावल्म हो जाती है इसलिए हमेशा मैं गलफ का यूज करती हूँ क्योंकि ये रियक्शन करता है और इसलिए मैं प्रिफर करूंगे कि आप भी गलफ का यूज करके पितामरी वेकेरे का यूज करें पांच इसलिए जो रोजाना हमें परिशान करती है लेकिन हम इसका सही तरीका नहीं जानते हैं तो अगर आपको मेरे ये सारी वीडियो पसंद आई हो तो जाते जाते इस वीडियो को लाइक जरूर करें अपनी फैमिली और फ्रेंड्स तक इस वीडियो को जरूर कि ये कंप्लीट के साथ useful videos के साथ तब तक के लिए बाबाई